Hey guys, welcome back to Sartaj Sarki Class. मेरा नाम है Sartaj और मैं हूँ आपका English Trainer. Well, मुझे बड़ी तादाद में लोग इंटरनेट पर फॉलो करते हैं, YouTube पर तक्रीबान 27 लाग स्टूडेंट्स हैं, Facebook पर 1 मिलियन से भी जादा फॉलोवर्स हैं, इसी आधार पर मेरा कुछ experience है जो मैं आपके साथ share करना चाहता हूँ. आज मैं आपको बताऊंगा, वो पाँच गलतियां जो लोग अंग्रेजी सीखते टाइम करते हैं, और इनी गलतियों के वज़े से वो जिन्दगी पर अंग्रेजी बोलना सीखी नहीं पाते हैं, उन्हें लगता है कि हम में confident नहीं था, हम लोग डरते थे, हमारी grammar अच्छी नहीं थी, हमने कभी सही English बोलना सीखा ही नहीं, आज ये सारे भ्रहम दूर हो जाएंगे, वो पाँच गलतियां अपनी जिन्दगी से निकाल दीजेगा, अगर आप इसमें से एक भी mistake करते हैं, शुरुआत करते हैं, एक एक करके, आखिर अंग्रेजी बोलना क्यों नहीं आ पाता, पहली गलती, directly trying to speak English, यानि कि आप directly अंग्रेजी बोलने के बारे में सुचते हैं, मतलब आपको इंग्रेजी बोलना सीखना है, और आपको लगता है मैं इंग्रेजी बस एकदम बोल दूँ, फरनाटेदार, और एकदम मुझे इंग्रेजी आ जाए बोलना, कोई भी mistake ना हो, सबसे बोलना शुरू कीजिए, मान लीजिए मैंने आज से ही अंग्रेजी बोलना शुरू किया है, और मैं सीखना चाहता हूँ, और मैं चाहता हूँ, दो-तीन महिने में मैं अच्छी अंग्रेजी बोलने लगू, तो मैं आज से ही sentences बनाना शुरू नहीं करूंगा बड़े-बड जाना है, 10 o'clock तक मैं वापस आ जाओंगा, तो 10 बजे के बजाए 10 o'clock, नाश्टे के बजाए breakfast, इंतिजार के बजाए wait, ये छोटे-छोटे शब्द जैसे जैसे में अपनी भाशा में आड़ करता चला जाओंगा, आटोमेटिकली मेरी जबान पर अंग्रेजी उतर जाएगी, तो पहली गलती ये है, डिरेक्ली, स्टार्टिंग में ही, अंग्रेजी बोलने की कोशिश मत कीजिए, यानि अगर मैं शुरुआत में सुबह सुबह बोलू, मम्मी, I want breakfast, तो ये नहीं हो पाएगा, ना ही मैं इस अंग्रेजी सीख सकता हूँ, चलिए, दूसरी गलती बताता हूँ, दूसरी गलती है, not speak in mind, यानि कि आप mind में बोलते ही नहीं है, कभी भी यह मैं सोचिए कि मुझे अंग्रेजी सीखनी है, तो मैं सामने वाले से directly बोल लूँ, ऐसा बिलकुल मत कीजिए, बलकि mind में सोचि अमाल लीजे आपकी फेवरेट मुवी है शोले, अब आप आखे बंद कीजिए या खोल कर रखिये, बस दिमाग में उसकी स्टोरी को अंग्रेजी में बोलना शुरू कीजिए, कुछ इस तरह से, शोले is a good movie, it's a story of two friends, there was a villain, his name was Gabbar, ऐसे ऐसे कुछ दिमाग में, 입니다. क्रिकेट के उपर, फिल्म के उपर, नियूस के उपर, नियूस के उपर, आठिकल्स के उपर, जिसके उपर आप चाहें, आस पास की चीजों के उपर, मॉबाइल फोन के उपर, Computer के उपर, Family के उपर, दोस्तों के उपर, तॉपिक्स लिजिए, और दिमाग में बोलना सुनते हैं देखिये speaking is not all about speaking it's also about listening यानि अंग्रेजी बोलना स्रीप बोलने तक सीमित नहीं है बलकि उसे सुनना भी चाहिए और सबसे बड़िया प्रैक्टिस सुनने की यह है कि आप YouTube या कोई भी एक वीडियो प्लाटफॉर्म खोड़ सकते हैं और वहाँ पर अपने फेवरेट एक्टर, एक्ट्रेस, लीडर या जिनने भी आप फॉलो करते हैं या जिनने जानते हैं उनका नाम डाली और लिखिये speech in English जैसे अक्षे कुमार speech in English या सलमान खान interview in English या दीपी का पादुकोन interview in English इस तरह से अब ये लोग अच्छे speakers हैं, अच्छे English बोलते हैं, इन लोगों के interviews, इन लोगों की language, इन लोगों की speeches सुनिए और उन पर गौर कीजिए और कानों में earphones लगाकर आप इनकी speeches सुन सकते हैं और जिससा आपकी बहुत अच्छे practice होगी, तो ये practice आप जरूर कीजिएगा नमबर चार, don't worry about grammar, यानि grammar की चिंता यार छोड़ दीजिए, देखिए सबसे पहली चीज़ अपने दिमाग में बेठा लीज़े, grammar और English speaking, दो अलग-अलग चीज़े हैं, ये कभी भी एक नहीं हो सकती है, अगर आप अच्छे English भी बोलना चाहते हैं, फराटेदार तो अच्छे Hindi बोलता हूं और आप अच्छे Hindi बोलते हैं, सुन भी रहें, समझ भी रहें, और अच्छे से Hindi भी गा भी सकते हैं, डायलोग बाजी भी कर सकते हैं, लेकिन क्या आपको बता है कि Hindi के Tenses कितने प्रकार के होते हैं, रूपक अलंकार किसे कहते हैं, अतिश्योक्ति अ English में, यानि कि English is all about practice, बस आपको practice करते जाना है, बोलने की grammar को side में रख दीजिए, उसके लिए live पढ़ी है, वो automatically आपको समझ में आने लगेगी, जैसे जैसे आप English बोलने की practice जारी रखेंगे, हां grammar उनके लिए number one पे हो सकती है, जो लोग किसी competitive exam की त्यारी कर रहे हैं, मै number five और सबसे जरूरी point, जो सबसे बड़ी गलती है और लोग करते हैं और वो है no writing practice, यानि कि कोई भी writing practice नहीं करता है, अब आप और हम अक्सर अंग्रेजी बोलने की practice तो कर लेते हैं, हमें लगता है English speaking मतला बोलना, सुनना और लिखना ये सब एक तरफ कर देते हैं, ये सब सबसे बड़ी गलती है, रोज एक पेज लिखने की आदर डालिये, क्योंकि जब हम किसी language को सीखना चाहते हैं, तो उसके तीनो प्रकारों को सीखना पड़ता है, speaking, writing and listening, listening के बारे में मैंने आपको बताये कि दूसरों को सुनिये, writing बहुत बड़ा part है, अब कोई भी topic जिसे दिमाग में मैंने कहा था, सोची और उस पर बोली, आप उसे लिखिये भी, आप लिखने की आदर डालिये, आज मैं 100 words या फिर एक पेज मोबाइल के बारे में लिखूंगा, आज मैं 100 words इंडिया के बारे में लिखूंगी, आज मैं अपनी family के उपर एक paragraph लिखूंगा, अभी वो cyclone आयता ना गुजरात में, मैं उसके उपर अपने शब्दों में 100 या एक पेज लिखूंगी, कुछ इस तरह की आदर डालिये, तो दोस्तों ये वो पांच गलतिया हैं जो लोग अक्सर अपनी life में करते हैं, अगर आप अच्छे अंग्रेजी बोलना सीखना चा पढ़ाने का तरीका पसंद हो तो मेरे यूट्यूब चैनल सरताज क्लासिस को सब्सक्राइब कर लिजिएगा जो की एकदम फ्री है, मिलता हूँ आपसे अगली क्लास में, तब तक के लिए अपने ध्यान रखेगा, टेक केर, बाबाई